हाय गाइस, मेरा YouTube channel fantasy FDT11 पे आपका स्वागत है। आज मैं ड्रीम इलेवन में क्रिकेट की टीम प्रोवाइड करूंगा जो Assam men's T20 trophy का मैच है। Sath Gaon club versus Ankurjyoti club के बीच जो मैच है, मैं उसी का ही टीम प्रोवाइड करूंगा गाइस। तो मेरे साथ ये वीडियो लास्ट तक देखिए। मैं जो भी अपडेट दूंगा, जो भी सजेस्टेड प्लेयर के बारे में बोलूँगा, आप उसके हिसाब से खुद का भी टीम बना के जा सकते हो। तो यहाँ पर पे आज का यह मैच है। सातगांव क्लब अपने फर्स्ट मैच खेलने जाएंगे इस सीज़न। यहाँ पर भी Ankurjyoti club last season जो खेला था, पिछले पाँच मैच में तीन मैच हारे थे और दो मैच जीते थे। इस इस जो मैदान पे मैच होगा एक सौ उनसत्तर के आसपास बीस ओवर पे बन सकता है। फर्स्ट इनिंग्स पे अच्छा बैटिंग पीछे स्पिन बॉलर को मदद मिल सकता है। और यहाँ पर पे आज का मैच जो स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर पे रहमान काफ़ी बढ़िया चॉइस रहेगा एज अ बैट्समैन और एज अ विकेट कीपर काफ़ी बढ़िया चॉइस है। यहाँ पर पे लास्ट दो तीन मैच इनका काफ़ी बढ़िया गया है। ये आपको मिनिमम आपको बीस से तीस के आसपास आपको बैटिंग एवरेज आपको दिला सकता है, उससे प्लस आपको विकेट कीपिंग पे भी पॉइंट दिला सकता है। संगमाई यहाँ पर पे ग्यारह, पैंतीस और सैंतीस उनका ड्रीम इलेवन स्कोर है लास्ट तीन मैच में। दोनों को मेरे टीम में पिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पे सिन्हा एक अच्छा चॉइस रहेगा, क्योंकि सिन्हा अभी तक लास्ट दो तीन मैच में दो सौ दस, सेवेंटी, अठहत्तर और उन्नीस के आसपास ड्रीम इलेवन स्कोर बनाए हैं। साहिल सालकिया एक अच्छा चॉइस रहेगा, ये भी काफ़ी ताबड़तोड़ बैट्समैन है, ये दोनों को मेरे टीम में पिक करूंगा। Deka one of the choice अलग से रहेगा। रेजा एक अच्छा बैट्समैन रहेगा, क्योंकि सिक्सटी सिक्स, फोर और फिफ्टी सिक्स के आसपास लास्ट तीन मैच में उनका ड्रीम इलेवन स्कोर था। मैं उनको भी मेरे टीम में पिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पर पे आप तेज खान को अपने टीम पे ले सकते हो। तेज खान लास्ट तीन मैच में छः, सत्रह और अट्ठाईस के आसपास ड्रीम इलेवन स्कोर दिया था। ऑलराउंडर सेक्शन पे यहाँ पर पे सादिक चौधरी को अपने टीम पे पिक कर सकते हो। बासफोर इकसठ, इक्यानवे और पैंतालीस के आसपास ड्रीम इलेवन लास्ट तीन मैच में दिया है। सालकिया ने यहाँ पर पे काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर परफॉर्मेंस दे के दिया है। मैं ये दोनों को मेरे टीम में पिक करूँगा। डोले एक अच्छा चॉइस रह सकता है, क्योंकि अभी तक लास्ट तीन मैच में उनचालीस, सतहत्तर और चार रन के आसपास ड्रीम इलेवन स्कोर दिया है। काफ़ी अच्छा चॉइस रहेगा। बॉलिंग ऑप्शन पे दी दास सालकिया, यहाँ पर पे लास्ट तीनों मैच में उनका ड्रीम इलेवन स्कोर था। हर मैच में आपको एक विकेट दिला सकता है। तैंतालीस, पचास और यहाँ पर पे दो रन के आसपास लास्ट तीन मैच में। आलम एक अच्छा चॉइस रहेगा और कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन रहेगा। लास्ट तीन मैच में उनका आलम का तिरपनवे, छियासी और छः के आसपास ड्रीम इलेवन स्कोर दिया था। सिंघानिया एक अच्छा चॉइस रह सकता है।
यहाँ पर पे सिंघानिया उनतीस, छिहत्तर और छिहत्तर के आसपास ड्रीम इलेवन को हर मैच में एक से दो विकेट दिला सकता है। मैं यहाँ पर पे तीनों को पिक करूँगा और यहाँ पर पे एक बैटिंग ऑप्शन को छोड़ दूंगा, रईजा को छोड़ दूंगा, बॉलिंग ऑप्शन पे ठाकुर को पिक करूँगा। यहाँ पर पे ठाकुर एक अच्छा चॉइस रह सकता है क्योंकि सैंतीस, अड़सठ और उनपचास के आसपास ड्रीम इलेवन स्कोर हर मैच में एक से दो विकेट आपको दिला सकता है। ये रहेगा अभी तक मेरा टीम। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए काफ़ी बढ़िया चॉइस रहेगा आलोम, यहाँ पर पे सिन्हा, यहाँ पर पे बासफर, काफ़ी इंपॉर्टेंट कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगा। मेरा कैप्टन अभी तक के लिए रहेगा यहाँ पर से आलम को मेरे टीम में कैप्टन पिक करेंगे क्योंकि लास्ट सीजन आप चेक करके देख सकते हो काफ़ी बढ़िया महत्वपूर्ण इनिंग्स खेले थे। वाइस कैप्टन बासपुर को पिक करेंगे और ये रहेगा अभी तक मेरा टीम। मैं फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा मेरा टेलीग्राम चैनल पर, जो डिस्क्रिप्शन पर कमेंट बॉक्स में लिंक दिया हुआ है गाइस। ऑल द बेस्ट आज के मैच के लिए। आप हेड टू हेड खेलिए, स्मॉल लीग खेलिए, ज़्यादा से ज़्यादा विन करें। All the best, bye bye.